नमस्कार, एक बार फिर से मैं आप सभी का स्वागत कर रहा हूं मेरे इस नए वीडियो में। आज हम बात कर रहे हैं चंद्रमा का। अगर आपको महादशा आती है और अगर चंद्रमा आपकी कुंडली में दूसरे भाव में स्थित हैं तो आपको क्या परिणाम देंगे। दूसरे भाव में अगर किसी भी जातक का चंद्रमा स्थित है तो आपको ये देखना चाहिए कि चंद्रमा आपकी कुंडली में स्वामी कौन से भाव का है। जिस भाव का वो स्वामी है वो उसके अकॉर्डिंग रिजल्ट देगा, लेकिन वो दूसरे भाव के रिजल्ट भी अवश्य देगा। तो जब भी चंद्रमा इस प्रकार की सेकंड हाउस की स्थिति में है तो चंद्रमा छः, आठ और बारहवें भाव का स्वामी नहीं होना चाहिए। अगर इन भावों का स्वामी होगा तो आपको बहुत सारे इश्यूज क्रिएट होंगे। और फिर सेकंड हाउस में चंद्रमा अपनी मित्र राशि में हो तो बहुत अच्छा प्रभाव देता है। इसको अगर यहाँ पे शुक्र या फिर गुरु का अगर सपोर्ट मिल जाता है या कुछ हद तक अगर मंगल का भी सपोर्ट मिल जाता है तो बहुत अच्छी बात है। अदरवाइज किसी भी अगर क्रूर ग्रह का प्रभाव आपके सेकंड हाउस पर हुआ या फिर सेकंड हाउस में आपके कोई भी क्रूर ग्रह हुआ तो फिर आपको परिणाम बहुत ज़्यादा नकारात्मक देखने को मिल सकते हैं। अब जो दूसरे भाव का चंद्रमा है, देखिए दूसरा भाव मुख्य रूप से आपकी जो बचत है और आपकी जो पैसे कमाने की, अर्न करने की जो कैपेसिटी है वो दिखाता है। आपके खान पान को, आपकी फैमिली को दिखाता है। साथ ही आपकी फैमिली का स्टेटस क्या है, आपकी वाणी, आपकी वाणी को दिखाता है, आपकी भोजन संबंधी आदतों को दिखाता है और आपका जो व्यक्तित्व है, कहीं ना कहीं आपका जो चेहरा है, जो आपका फेस है, उसको सेकेंड हाउस दिखाता है। तो ऐसी कंडीशन में चंद्रमा आपको सबसे पहले तो आपकी फैमिली से अटैच करेगा, ज़्यादा से ज़्यादा फैमिली के साथ संबंध अच्छे होंगे और फैमिली के लिए आप हमेशा चिंताग्रस्त रहेंगे, किसी ना किसी काम की आपको चिंता लगी ही रहेगी फैमिली के मामले में। इसके अलावा जितनी अच्छी आपकी फाइनेंशियल कंडीशन होगी उतना ही आप अच्छे से दस वर्ष को जी पाएंगे, या यूँ कहें कि दस वर्ष तक आपका जो एक तरीके से देखा जाए चंद्रमा की महादशा में जो संतुलन है आपके जीवन में वो बना रहेगा। लेकिन अगर आपकी फाइनेंशियल कंडीशन ख़राब है या फिर आपने कोई ऐसा गलत डिसीजन ले लिया चंद्रमा की महादशा में, फाइनेंशियली अगर कोई गलत डिसीजन आपसे हो गया है तो उसकी चिंता आपको पूरी महादशा तक बनी हुई रहेगी। देखिए इस चंद्रमा की महादशा में आप बहुत ज़्यादा उदार प्रकृति के हो जाते हैं, आप किसी का भी दुख सहन नहीं कर सकते, आप दूसरों को बहुत ज़्यादा हेल्प करने लग जाते हैं। इस वजह से आपको फैमिली की हो सकता है कि जो जिम्मेदारियां एक्चुअल में आपकी नहीं है उनको भी आप निभाएंगे और आप अपनी खुद की जो जिम्मेदारियां हैं उनको भी आप निभाएंगे। तो ऐसे जातक चंद्रमा की महादशा में अपनी पूरी फैमिली का साथ लेके चलते हैं, वो, वो अपनी पूरी फैमिली को एक तरह से बांध के चलते हैं, कहीं ना कहीं वो उसको एक कलेक्टिव रूप में देखते हैं, फैमिली को पूरी एक साथ देखते हैं। तो ये स्थिति बहुत अच्छी कही जा सकती है। अगर चंद्रमा बहुत अच्छी स्थिति में है तो आपको अर्निंग बहुत ज़्यादा होगी, यानी बहुत ज़्यादा पैसा आप कमा पाएंगे। साथ ही आपको वाणी की चातुर्यता या वाणी की जो क्रिएटिविटी है, वाणी का जो प्रभाव है, उसमें भी चंद्रमा काफ़ी अच्छा योगदान करेंगे। इस वजह से आपको संगीत में बहुत ज़्यादा रुचि हो सकती है, आप काफ़ी वाक्पटु हो सकते हैं बोलने में, आप कोई कवि हो सकते हैं, आप कोई अच्छे सिंगर हो सकते हैं। तो इस प्रकार की जो क्रिएटिविटी है या जो कलात्मकता है आपको वाणी के द्वारा, वो चंद्रमा प्रोवाइड करते हैं इस स्थिति में। अब इस स्थिति की वजह से आप एक बहुत अच्छे संगीतज्ञ के रूप में नाम कमा सकते हैं या बहुत अच्छे किसी कलाकार के रूप में आप फेमस हो सकते हैं, बहुत अच्छे आप वक्ता बन सकते हैं। आपकी वाणी का प्रभाव दूसरों के ऊपर बहुत जल्दी पड़ जाएगा। इसके अलावा थोड़ा सा मुहावरेदार आपकी भाषा हो सकती है कभी-कभी जब चंद्रमा सेकेंड हाउस में और से, सेकेंड हाउस के चंद्रमा की महादशा आपको आ रही हो। इसी प्रकार से अब अगर चंद्रमा का संबंध छः, आठ या बारह से हुआ तो उन भावों के जो रिजल्ट हैं वो भी चंद्रमा देंगे। अगर छठे भाव का चंद्रमा स्वामी है तो बहुत सारी ऐसी कंडीशंस आपकी लाइफ में बनेंगी जहां आप फाइनेंशियली बहुत सारे गलत डिसीजन ले लेंगे, जैसे कि आपने कहीं से लोन वगैरह ले लिया या आपके फैमिली में किसी की हेल्थ वगैरह ख़राब हो गई तो आपको उसका उपचार कराना पड़ गया, फैमिली में किसी ज़मीन जायदाद पे कोई डिस्प्यूट चल रहा है या कोई और प्रकार का मैटर चल रहा है, इन सब से आप परेशान रहेंगे। अगर चंद्रमा आठवें घर का स्वामी है तो फैमिली संबंधी और धन संबंधी कार्यों में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देगा और फाइनेंशियल कंडीशन को लेके हमेशा एक चिंता मन में बनी हुई रहेगी और बहुत बार आप अपनी फैमिली के या खुद के पर्सनल कार्यों की वजह से मानसिक रूप से परेशान रहने वाले हो। साथ ही साथ अष्टम का अगर चंद्रमा स्वामी है तो बहुत बार फैमिली के कार्यों को लेके भय देगा, अंदर कॉन्फिडेंस की कमी देगा बार बार, और बहुत सारे ऐसे इमोशनल सेटबैक आपके जीवन में आएंगे चंद्रमा की महादशा में जिनको सहन करने की क्षमता आप में नहीं रहेगी। इसके अलावा अगर चंद्रमा बारहवें घर का स्वामी है तो बारहवें घर का चंद्रमा स्वामी होकर अगर सेकेंड हाउस में बैठता है, इस वजह से आपको काफ़ी सारा जो पैसा है वो आपका बर्बाद हो जाएगा, या यूं कहें कि काफ़ी ज़्यादा पैसा आप फिजूल खर्ची कर देंगे। तो ये स्थिति भी चंद्रमा की कुछ हद तक इस प्रकार से आपको परेशान कर सकती है। अब चंद्रमा अगर सेकेंड हाउस में है तो आपको विशेषकर मीठी चीज़ें खाना बहुत ज़्यादा पसंद होगा या लजीज खाने का आप आनंद ले पाएंगे चंद्रमा की महादशा में। तो मुख्य रूप से जो खान पान है आपका वो भी चंद्रमा की महादशा से प्रभावित हो रहा है। आपके फैमिली के साथ जो आपके रिलेशंस हैं उनके ऊपर भी चंद्रमा प्रभाव डाल रहे हैं। अगर चंद्रमा केंद्र के किसी भी भाव के स्वामी हैं तो आपको मैक्सिमम यहाँ पे अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। लेकिन चंद्रमा के ऊपर और कौन से ग्रह का प्रभाव है, अगर Jupiter या फिर वीनस इनके साथ होते हैं तो और अच्छी आपकी फाइनेंशियल कंडीशन हो सकती है और अच्छा आपका स्टेटस बन सकता है। अगर मंगल साथ आ जाते हैं तो मंगल साथ आने की वजह से फिर वाणी के ऊपर तो एक गलत प्रभाव हम मान सकते हैं कि पड़ जाएगा, लेकिन फिर एक जो इम्प्रूवमेंट है आपकी फैमिली लाइफ में वो भी आएगा। और मंगल के साथ आने की वजह से कहीं ना कहीं गुस्सा होना बार बार या कुछ गलत बोल देना वाणी के द्वारा, ये भी स्थितियां आपको देखने को मिलेंगी।
साथ ही चंद्रमा का सेकंड हाउस में होना जमीन जायदाद की वृद्धि करेगा आपकी लाइफ में, आपको प्रॉपर्टी वगैरह में फ़ायदा होगा। इसके अलावा बहुत बार आप इधर उधर का भ्रमण भी करेंगे, बहुत सारे लोगों से आप जुड़े हुए रहेंगे, तो आपके नेटवर्क में भी ये विस्तार देता है हमेशा। लेकिन सेकंड हाउस का चंद्रमा फाइनेंशियल कंडीशन में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव दे सकता है। अगर अष्टम भाव में आपके कोई भी ग्रह बैठा हुआ है तो उस ग्रह को अवश्य देख लीजिए। अगर वो कोई क्रूर ग्रह है तो निश्चित रूप से चंद्रमा की जो महादशा है उसमें फाइनेंशियल कंडीशन में आपके उतार चढ़ाव आने ही वाला है। इसके अलावा चंद्रमा की सेकंड हाउस की महादशा में आपके पास ऐसे मौके बहुत बार आएंगे जब आप अपने गलत निर्णयों की वजह से अपना पैसा गंवा देंगे। आप कहीं पैसा ऐसी जगह इन्वेस्ट कर देंगे जहां से पैसे का लॉस हो जाएगा, तो आपको काफ़ी बड़ा नुकसान भी हो सकता है चंद्रमा की महादशा में। लेकिन अगर सेकंड हाउस के लॉर्ड की स्थिति बहुत अच्छी है आपकी कुंडली में और अगर चंद्रमा का प्रभाव बहुत अच्छा है तो निश्चित रूप से आप जीवन में काफ़ी प्रगति करेंगे। चंद्रमा की महादशा में मुख्य रूप से आपका फाइनेंशियल स्टेटस बहुत ज़्यादा सुदृढ़ होगा, आपकी फैमिली लाइफ काफ़ी अच्छी होगी, फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय आप स्पेंड कर पाएंगे, टाइम आप बिता पाएंगे। साथ ही चंद्रमा का संबंध आपकी माताजी से भी है, तो कहीं ना कहीं माताजी का सपोर्ट भी आपको अच्छा मिलेगा और चंद्रमा की महादशा में उनकी हेल्थ भी काफ़ी अच्छी रहेगी। लेकिन अगर चंद्रमा की स्थिति अच्छी नहीं है तो फिर हो सकता है कि आपकी मदर का स्टेटस भी ख़राब हो जाए, उनकी हेल्थ ख़राब हो जाए, उनका जो फाइनेंशियल स्टेटस है उसमें भी कहीं ना कहीं कमी आए। तो ये सारे रिजल्ट्स लगभग हो सकते हैं चंद्रमा की जब वो सेकंड हाउस में हो। अब सेकंड हाउस का जो चंद्रमा है, देखिए मुख्य रूप से चंद्रमा का संबंध आपकी भावनाओं और आपके मन से है, तो ज़्यादा से ज़्यादा आप इस भाव की चीज़ों की केयर करेंगे जब चंद्रमा की महादशा आएगी। तो आपको कुछ भी ऐसा पसंद नहीं होगा जो आपके फैमिली के अगेंस्ट हो या फैमिली के किसी सदस्य के अगेंस्ट हो या आपकी फाइनेंशियल कंडीशन को कमज़ोर करता हो। अगर आपके जीवन में थोड़ा सा भी कोई ऐसा नकारात्मक बदलाव आता है, उस वजह से आपकी भावनाओं पर बहुत ज़्यादा नकारात्मक असर पड़ सकता है। कभी भी आप एक जैसी स्थिति में बने हुए नहीं रहेंगे लंबे समय तक, यानी एक ही निर्णय पर आप लंबे समय तक टिके हुए नहीं रहेंगे। ये समस्या भी आपको चंद्रमा की महादशा में आएगी। तो अक्सर आप अपने निर्णयों को बदलते हुए रहेंगे। इसी वजह से आपकी फाइनेंशियल कंडीशन का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है और आपके पास पर्याप्त मात्रा में भूमि या फिर धन का होना बहुत ज़रूरी है अपनी लाइफ को चलाने के लिए, वरना बहुत बार आपको इमोशनली और मेंटली हर्ट होना पड़ेगा, आपको मानसिक रूप से परेशान होने पड़ेगा चंद्रमा की महादशा में। साथ ही देखिए आपका एक अच्छा या ख़राब डिसीजन आपकी पूरी लाइफ को बदल देगा और उसका पूरा का पूरा जो कहीं ना कहीं प्रभाव है वो आपके ऊपर तो पड़ेगा ही पड़ेगा, आपकी फैमिली के ऊपर भी उस निर्णय का प्रभाव पड़ेगा। तो जब भी चंद्रमा अगर सेकंड हाउस में है तो चंद्रमा की राशि देखिए कौन सी राशि है और उस राशि के स्वामी कैसी स्थिति में है। अगर उस राशि के स्वामी अच्छी स्थिति में है तो कुछ हद तक बहुत अच्छी बात है, अदरवाइज आपको काफ़ी सारे नुकसान भी चंद्रमा ऐसी कंडीशन में करवा सकते हैं। अब चंद्रमा का जो सेकंड हाउस में प्रभाव है उसकी वजह से आप अपनी फैमिली के चहेते बन जाएंगे काफ़ी ज़्यादा, फैमिली के लोग आपको ज़्यादा से ज़्यादा चाहने लगेंगे और फैमिली के जो लोग हैं हर काम में आपकी भूमिका को देखना चाहेंगे, हर काम में आपका योगदान को वो देखना चाहेंगे। इस वजह से आप अपनी फैमिली को बहुत आगे लेकर जा सकते हैं कहीं ना कहीं, और फैमिली के साथ आपकी जो कनेक्शंस है वो बहुत ही अच्छे होंगे। लेकिन आप कोई भी निर्णय गलत या बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में ना लें। अगर गलत निर्णय लेते हैं इसका बहुत ही गहरा प्रभाव आपकी लाइफ पर पड़ेगा और आपको कोई भी गलत निर्णय बहुत ज़्यादा पीछे लेकर जा सकता है। साथ ही कोई भी ऐसा निर्णय जिसमें आपकी भावनाओं को बहुत ज़्यादा प्रभाव हो, ऐसा निर्णय कभी भी जल्दबाजी में ना लें, सोच समझ कर निर्णय लें, क्योंकि आपके एक छोटे से निर्णय का प्रभाव पूरी की पूरी फैमिली पर पड़ेगा, पूरी की पूरी जो आपकी अर्निंग्स है उसके ऊपर पड़ेगा। अगर चंद्रमा केंद्र भाव का स्वामी है या मान लीजिए वो त्रिकोण भाव का स्वामी यानी लाभ स्थान का स्वामी है या फिर वो टेंथ का स्वामी है, तो अर्निंग आपके बहुत ज़्यादा अच्छी होगी। तो इस प्रकार से आप देख सकते हैं कि चंद्रमा आपको किस प्रकार के रिजल्ट देंगे जब वो सेकंड हाउस में होंगे और चंद्रमा की महादशा आएगी। अब देखिए इनके जो रिजल्ट हैं वो चंद्रमा किस राशि में बैठे हैं, चंद्रमा को कौन-कौन से ग्रह देख रहे हैं, क्या चंद्रमा के साथ कोई और ग्रह भी सेकंड हाउस में बैठा हुआ है, उन सब पर भी डिपेंड होगा। तो आप इस प्रकार से अपनी कुंडली में चेक कर सकते हैं कि चंद्रमा आपको अपनी महादशा में किस प्रकार के रिजल्ट्स देंगे। तो फिलहाल इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।